नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर पड़ताल दुनिया भर की। अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति में दो नेताओं के मिलने में फोटो ऑप बहुत अहम भूमिका अदा करती है। इसकी बानगी आपको दिखाई दे रही है। हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब फ्रांस की यात्रा पर गए तब देखी, लेकिन जितनी भी गलबहियां हों, सेल्फीज हों, उसका परिणाम क्या निकला, भारत को समझौतों में क्या मिला, इस पर बहुत बड़े पैमाने पर चुप्पी है। इस पर हम चर्चा करेंगे आपके साथ। दूसरा अहम मुद्दा है यूक्रेन युद्ध से जुड़ा हुआ black sea grain initiative पिछले एक साल से चल रहा था और रूस की शर्तें थीं जो मानी नहीं गईं और रूस इस समझौते से बाहर हुआ। अब आरोप लग रहा है कि रूस की वजह से पूरी दुनिया में अनाज की कीमतें बढ़ेंगी, भुखमरी का हाल होगा। इस पर तथ्य क्या कह रहे हैं, तथ्यों के साथ हम आपसे बात करेंगे प्रबीर पुरकायस्थ के साथ। प्रबीर, आज सबसे पहले हम चर्चा करेंगे फ्रांस की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 13 से लेकर 15 जुलाई तक फ्रांस में थे। काफी डील्स के समझौते के बारे में चर्चा होनी थी, कई घोषणाओं से बाहर है, लेकिन सबसे पहले मैं जानना चाहूंगी जो दृश्य हमें दिखाई दिए, जो फोटोज दिखाई दी, वीडियो दिखाई दी, गलबहियां, सेल्फी, सब कुछ चल रहा था, ये जो विहंगम प्रेम दृश्य हैं, इतनी फ्रांस और भारत के बीच कुर्बत थी, क्या इसकी कहानी लगती है आपको?
देखिए, दो तरफा बात है, प्यार जब होती है दोनों की ज़रूरत पड़ती है, तो इस पे भी दोनों की एक ज़रूरत है। तो पहली बात देखिए कि अमेरिका जब गए थे तो लगा था कि उनकी एक बहुत बड़ा जीत हासिल हुआ अमेरिका में, ऐसे खबर आएगी, पर वैसे हुआ नहीं। ख़ास तौर से बाराक ओबामा की जो स्टेटमेंट आया जिसके ऊपर भक्त गण गण जो है काफ़ी उछले। इसके बाद ये भी हुआ कि जो सवाल की गई थी उनको, एक मामूली से सवाल था, भारतवर्ष की जनवाद की स्थिति क्या है, इसके ऊपर सवाल एक वॉल स्ट्रीट जर्नल की एक महिला ने की थी। उसके ऊपर जो विषोद्गार यहाँ से हुआ, जिस तरह से अटैक हुआ, अमेरिकी सरकार को भी कहना पड़ा कि ये सही नहीं था, बहुत हो गया।
जी। बहुत हो गया,
तो इससे जो है आ, क्या कहेंगे, भारतवर्ष की छवि, इसकी जनतंत्र की छवि या मोदी जी की छवि इतनी उभर के नहीं आया जो उनकी उनकी ख्वाहिश थी। अब जो
तो क्या इसकी भरपाई फ्रांस में हुई?
देखिए, कुछ हद तक तो हुई, क्योंकि फ्रांस की एक इतिहास है, फ्रेंच रेवोल्यूशन के साथ जुड़ा हुआ है, बैस्टिल डे पे गए थे, जबकि बैस्टिल के पतन फ्रेंच रेवोल्यूशन की शुरुआत माना जाता है। तो वहाँ पर तो कुछ हद तक क्या कहेंगे, मरहम पट्टी जनवाद की उस पर की गई है, क्योंकि फ्रेंच फ्रांस में भी ये सवाल उठा था कि भारतवर्ष की जनवाद की स्थिति में है, कितना हेल्दी है।
पर इस पे एक चीज़ नहीं भूलना चाहिए, macron इस वक्त डगमगा रहे हैं, उनकी पब्लिक पॉपुलैरिटी बहुत घट चुका है और ख़ास तौर से नस्लवाद का सवाल फ्रांस में उभर के आया है। जो
आप जिक्र कर रहे हैं जो पूरा आ, लंबे समय से हिंसा का और अशांति का दौर फ्रांस में चल रहा था, इससे पहले
जो नहल की जो हत्या हुई थी, जो एक अल्जीरियन मोरक्कन यूथ था, उसको एक ऐसे दृश्य लोगों को देखने के मिला कि करीब करीब फ्रांस की जो एक पुलिस ऑफिसर ने उसको एग्जीक्यूट किया है, गोली मारा है, जबकि गाड़ी की ऐसी कोई स्थिति नहीं थी कि पुलिस ऑफिसर का कोई जान का खतरा हो या कोई किसी तरह का खतरा हो।
हत्या हुई थी
तो इसी तरह जिस तरह से नहल की हत्या पब्लिकली की गई, उसके बाद बड़े पैमाने से जो आक्रोश वहाँ दिखाई पड़ा, वो ब्लैक लाइव्स मैटर के जो आंदोलन चला था उसके छवि अमेरिका, उस तरह की कुछ छवि नज़र आया वहाँ पर भी।
अमेरिका में, जी।
Large scale Algerian, Moroccan, African youth सड़क पे उतरे, ऐसे फिगर्स उनको समर्थन हुआ। एम्बापे जैसे फुटबॉलर है जो एक बहुत बड़ा, हमने चर्चा की थी।
जी आ, इस पे हमने चर्चा भी की थी काफी विस्तृत, जी।
तो नस्लवाद की जो संघर्ष इससे साबित हुआ फ्रांस में है, उनको भी लगा कि एक भारतवर्ष के प्रधानमंत्री को अगर गले लगा लिया जाता है तो शायद macron की जो छवि काफ़ी ख़राब हुई है, मिट्टी पलीत हुई है, ख़ास तौर से वहाँ की पुलिस की जो घोषणा था, उन्होंने कहा था ये जो प्रदर्शनकारी है, जो ये प्रोटेस्ट कर रहे हैं, ये तो कीड़े मकोड़े हैं।
कीड़े मकोड़े,
तो इस तरह के जो घोषणाएं थी जो एकदम नस्लवाद की छाप उसमें मिलती है, बू आती है, तो उसको देखते हुए macron के लिए भी अपनी छवि ठीक करने के लिए मोदी जी का इसका जाना macron जी के लिए भी कुछ लाभदायक होगा लगा कि शायद उनकी छवि थोड़ी सी और उजागर होने की संभावना हो कि एक भारतीय प्रधानमंत्री उनको गले मिल रहे हैं।
काफी फायदेमंद हुआ, हाँ जी जी। अब हम चर्चा करते हैं समझौतों की, क्योंकि समझौतों को लेकर लगातार खबरें आ रही थी कि हमें इतने राफेल मिलने वाले हैं, तीन स्कॉर्पियन डील होने वाली है, न्यूक्लियर को लेकर भी डील्स की थी। लेकिन जो अनाउंसमेंट हुआ जॉइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस में, उसमें ये दोनों चीजें नहीं थी जिस पे बहुत ज्यादा दारोमदार था। तो डील्स में भारत को हासिल क्या हुआ?
देखिए, पहली बात तो हम खरीदार हैं, हमको हासिल अगर होना है तो टेक्नोलॉजी हमारे पास आएगी नहीं आएगी, यही सवाल है। तो पहले चलते हैं रफाल डील के बारे में। रफाल डील जब हुई थी तभी हमने कहा था, हमारे मेरे ख्याल से इस शो में भी कहा था कि रफाल में जो डील हो रही है, अनिल अंबानी की कंपनी है, वो रफाल बनाने का स्थिति में नहीं है।
जो कंपनी है,
वो सप्लाई करेगा रफाल की टेक्नोलॉजी लेके, रफाल के पार्ट्स या इंडिजनाइजेशन करेगा, इसकी संभावना नहीं है। और हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड को बाहर रख के जिस तरह से अनिल अंबानी को कंपनी को लिया गया था, उस वक्त हमने कहा था ये गलत है।
जी।
अभी साबित है कि ये गलत है, अनिल अंबानी कंपनी डूब गई, वो तो अलग, हाँ वो तो अब सबको मालूम ही है।
दिवाली हो चुके, जी।
और इस वक्त उस कंपनी को रफाल अपने हाथ में लेने की घोषणा किया हुआ है।
कि ऑफसेट वही बनाएँगे उनके साथ मिलके, यानी फ्रांस बनाएगा।
ऑफ ऑफसेट नहीं होगा, सीधी सी बात है।
जी हाँ जी जी।
अगर फ्रांस बनाएगा, फ्रांस की कंपनी बनाएगा तो ऑफसेट नहीं होगा, हकीकत जो है।
जी जी
तो ऑफसेट का एक अभी भी दृश्य साफ नहीं है।
जी
और रफाल डील में क्योंकि एक बहुत बड़ा कंट्रोवर्सी इस पे बन चुका था, देखने की बात है ऑफसेट कैसी की जाएगी, क्योंकि उसका पार्टनर कंपनी डूब गई है।
जी।
उस वक्त भी हमने कहा था हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड को पार्टनर बना के रखना चाहिए थे, जो रफाल डील में पहले थे, शुरुआती उस उसमें थे, तो वो नहीं हुआ।
जो शुरुआती, हाँ, जो इनिशियल इनिशियल जो डील थी उसमें थे वो। जी।
अब जाके कौन सी कंपनी आएगी वो देखने की बात है।
और स्कॉर्पियन डील
स्कॉर्पियन डील छह सबमरीन तो हम खरीद ही चुके हैं। एक चीज़ और भी आपको बताने की ज़रूरत है, इस वक्त रशिया के बाद सबसे बड़ा आर्म्स बेचने वाला देश जो है वो फ्रांस है।
भारत खरीदता है
भारत खरीदता है। भारत का जो खरीदारी होती है, रूस नंबर वन, पहले अमेरिका नंबर टू था, इस वक्त फ्रांस नंबर टू स्थान पे है। अमेरिका काफ़ी नीचे गया है, तो अमेरिका थर्ड पोजीशन में है, पर अभी भी रूस सबसे ज़्यादा भारतवर्ष को आर्म्स एंड एमुनिशन देता है।
और फ्रांस के लिए शायद टॉप बायर भारत है पिछले पांच सालों से।
भारतवर्ष फ्रांस के लिए पाँच पिछले पाँच साल में उनकी रफाल की खास वजह है, रफाल और स्कॉर्पियन डील के, इन दोनों चीज़ों के लिए these are what are called big ticket items, बड़े पैसे लगते हैं इसके लिए, तो वो जो है फ्रांस से हम खरीद रहे हैं।
जी। राफेल की हम्म।
पर हकीकत जो है वो थोड़ा सा इस पे आश्चर्य भी लोगों को हुआ, बहुत बातचीत तो हुआ पर डील दोनों साइन नहीं हुए। वो 26 या 25 रफाल डील, जो 26 रफाल, 25 रफाल था, 26 26 रफाल जो था वो है जिसको मरीन वर्जन है, जो कि आपके एयरक्राफ्ट कैरियर में वो से वहाँ से वो उड़ता है, तो उसके अभी तक क्लोजर नहीं है।
छब्बीस राफेल पर था और तीन स्कॉर्पियन, छब्बीस।
और छः स्कॉर्पियन सबमरीन के बाद और तीन स्कॉर्पियन सबमरीन खरीदने की बात हो रही थी, उसके भी कोई क्लोजर नहीं हुआ है। लगता है उसमें भी अभी बातचीत चल रही है, कितना पैसा कौन क्या बनाएगा, कितना इंडिजनाइजेशन होगा या नहीं होगा, इसमें ऑफसेट्स कैसे की जाएगी, मेरे ख्याल से बहस अभी भी जारी है, इसीलिए वो क्लोज नहीं हुआ अभी तक।
तो यानी कि जो पूरी की पूरी यात्रा है इसमें फोटो ऑप्स बहुत अच्छे हैं, वीडियोस काफ़ी अच्छे देखने को मिले, लेकिन अभी डील क्या हुई है इसमें थोड़ा सा समय लगेगा, हम इंतजार करेंगे। तब तक हम चलते हैं अपने दूसरे मुद्दे पर। हमारा जो दूसरा अहम मुद्दा है जिस पे पूरी दुनिया की निगाह है वह है black sea grain initiative को लेकर, जो पिछले साल हुआ था। पूरी दुनिया जानती है कि यूक्रेन युद्ध चल रहा है तब से, और उसके बाद से पूरी दुनिया में जो फूड ग्रेन का क्राइसिस हुआ था, अनाज का क्राइसिस हुआ था, उसमें संयुक्त राष्ट्र और तुर्की की मदद से ये समझौता हुआ था। रूस इसमें सहमति जताया था कि ब्लैक सी जो दिखाई दे रहा है हमारे दर्शकों को, हमारे एडिटर जूम भी कर देंगे इसको, यहाँ से जो अनाज जाता था उसको लेकर समझौता था। रूस ने साफ-साफ कहा था कि अब हम इस समझौते के लिए तैयार नहीं है क्योंकि हमें जो मिलना था वो नहीं मिला। क्या मिलना था रूस को जो नहीं मिला?
पहले चलिए देखते हैं ब्लैक सी इनिशिएटिव जो है है क्या।
जी।
तो ब्लैक सी में यहाँ पर यूक्रेन है, आप देख ही रहे हैं, और russia भी यहाँ पर है।
जी।
तो दोनों की ये ब्लैक सी कॉमन समुंदर है जिसके ज़रिए वो टर्की इसको कंट्रोल करता है, यहाँ से लेके यहाँ अब मेडिटेरेनियन समुंदर में पहुँचते हैं, वहाँ से अटलांटिक भी पहुँच सकते हैं। आप देखेंगे यहाँ पर आपका अटलांटिक भी पहुँचने की जगह है।
जी।
तो ये रूट है जिसके ज़रिए दुनिया की दूसरे देशों के पहुँचते हैं।
जी।
बहुत सारे देश जो है मेडिटेरेनियन की तट पे है, तो उसके जो देख सकते हैं ये सारा जो है, और इधर से आपकी इजिप्ट के ज़रिए यहाँ भी पहुँचता है।
जी। ये सारा, जी।
तो ये जो रास्ते हैं ये ब्लैक सी के ज़रिए ही होता है, क्योंकि पोर्ट्स russia का और यूक्रेन का बहुत सारे पोर्ट्स इसी तट पे है।
जी।
और दूसरे जो सी है बाल्टिक सी है, ये बाल्टिक सी है, यहाँ पर बर्फ़ जम जाता है सात आठ महीने, तो इसीलिए ये मुख्य रूट है।
जी। जी। हम्म।
तो ये जब जंग के वजह से ये जब बंद हो जाता है तब मतलब बहुत देशों का अनाज और फर्टिलाइज़र दोनों चीज़ मिलने से मजबूरी वंचित हो जाते हैं, बहुत मुश्किल होता है।
वंचित हो जाते हैं।
और फर्टिलाइज़र क्योंकि एग्रीकल्चर का मुख्य अंग है, और वो अगर नहीं मिलता और अनाज अगर देशों को नहीं मिलता जो डेफिसिट है, तो उनके लिए एक बहुत बड़ा संकट पैदा होता है।
जी।
इसीलिए black sea initiative United Nations के ज़रिए की गई थी। उस पर आशा ये था रूस और यूक्रेन दोनों जो अनाज सरप्लस है वो दुनिया को अनाज दे पाएंगे।
जी।
तो हकीकत जो हुआ इसमें यूक्रेन के अनाज तो दूसरे जगहों पे पहुंचा, रूस के अनाज नहीं पहुंचा, क्योंकि बैंक में जो छोटे देश है उनके लिए अलग तरीके से पैसा भेजना रूस के लिए संभव नहीं था।
जी। हम्म।
वो बैंकिंग सिस्टम के,
मैं थोड़ा सा यहाँ दर्शकों को याद दिला दूं, हमने इस पे चर्चा भी की थी कि यूक्रेन युद्ध जब से शुरू हुआ, अमेरिका ने जो सैंक्शंस लगाए रूस पे, उसे स्विफ्ट सिस्टम से बाहर कर दिया। स्विफ्ट सिस्टम यानी दुनिया का वह सिस्टम जिसके जरिए एक करेंसी से दूसरी करेंसी में आदान प्रदान होता है, और रूस की ये बहुत लंबी मांग है, पिछले एक साल से वो मांग कर रहा है कि हमारे एक बैंक को कम से कम आप इसमें शामिल कीजिए, हमारे ऊपर यह सैंक्शन हटाइए ताकि हमें भी पैसा मिल सके।
हाँ, ये उन्होंने इसलिए नहीं कहा था कि हमें पैसा मिले, उन्होंने कहा था दूसरे देश खरीद पाएंगे और उनके लिए किसी और तरीके से पैसा देना दिक्कत है। तो अगर ये ग्रेन इनिशिएटिव सचमुच गरीब देशों के लिए है तो उसके लिए ये चाहिए कि स्विफ्ट सिस्टम से कम से कम एक बैंक को मजबूर इस मजबूरी से बाहर निकाला जाए, रूस के एक बैंक को, ताकि छोटे देश जो है उस स्विफ्ट सिस्टम के ज़रिए उसको पैसा दे सके।
रूस के एक बैंक को, जी। हम अपने दर्शकों को दिखाएं कि ये एक नक्शा है। ये नक्शा बहुत खास है क्योंकि ये तथ्यों पर आधारित है कि जो पिछले एक साल में अनाज गया वो अनाज कहाँ पहुंचा, क्योंकि उस अनाज को लेके अलग-अलग दावे हैं। मैं ये चाहूंगी प्रबीर, आप ये बताएं कि ये जो हमारा नक्शा है इसमें गहरा हरा है, कम हरा है, ये रंग है और ये रंग है। बुनियादी तौर पे चार तरह के देश हमने दिखाए हैं उनकी आर्थिक स्थिति के हिसाब से।
हाँ, देखिए, जो दावा आप कह रहे थे वो दावा ये है कि जो डेवलप्ड देशों को जो अनाज मिला है, डेवलपिंग कंट्रीज़ को ज़्यादा अनाज मिला है, और उस पर उन्होंने कहा है कि चौवन परसेंट या पचपन परसेंट डेवलपिंग कंट्रीज़ को गया है और पैंतालीस या छियालीस परसेंट गया है जो डेवलप्ड देश है।
जी।
इस पे एक ख़ास तौर तरह की एक क्या कहेंगे कारीगरी है या हाथ सफाई है, क्योंकि इस हाथ हाथ सफाई ये है कि ये डेवलप्ड देशों, डेवलपिंग देशों में सऊदी अरेबिया भी है, चाइना भी है, ऐसे मुल्क है जो आज के तारीख पे अमीर मुल्क मानी जाएगी हमारे हिसाब से।
राजनीति भी, चीन है,
तो इसीलिए यूनाइटेड नेशंस के और एक कैटेगरी है जो डेवलप डेवलपिंग नहीं, वो low income, lower middle income, upper middle income और रिच कंट्रीज। इसकी जो चार श्रेणी है, इसमें हमने ये किया है, इसमें हमने जो लाल रंग, दो तरह के लाल रंग इस्तेमाल किया है, जो है कि लो इनकम और लो मिडिल इनकम कंट्रीज, और ग्रीन जो किया है, लाइट ग्रीन और डार्क ग्रीन जो किया है, वो है आपकी अपर मिडिल इनकम और रिच कंट्रीज.
चार श्रेणियां हैं। जी, एक ये है और एक ये है। जी जी, तो अमीर, ये बुनियादी तौर पे हरा जो है अमीर और संपन्न देश हैं, मध्यम आय वर्ग वाले देश जिसमें चीन भी है और पूरा यूरोप भी है इधर,
Upper middle income संपन्न देश है, Upper middle income, मध्यम नहीं, अपर मिडिल इनकम, और जो भारतवर्ष जैसे देश है वो लोअर मिडिल इनकम पर कैपिटा इनकम से है,
upper middle income. जी जी जी, और सूडान और इथोपिया है जो अत्यंत गरीब हैं।
अत्यंत गरीब देश है। ये चार कैटेगरी में करें तो आप देखेंगे जो अपर मिडिल इनकम और रिच कंट्रीज है उनकी अगर देखेंगे, गिनेंगे कितना उनके पास अनाज गया है, तो आप देखेंगे 80 प्रतिशत उनको गया है, 80 प्रतिशत, बीस फीसदी गया है जो लो मिडिल इनकम, ये तो लो इनकम देशों को, गरीब देशों को 20 परसेंट ही गया है।
जी, अस्सी पर अस्सी फीसदी। जी,
तो रूस का जो कहना था, जो मूलतः ये अनाज की जो एग्रीमेंट हुआ है, ये यूक्रेन से यूरोप और दूसरे रिच देशों को, संपन्न इलाकों में भेजने का इरादा था।
संपन्न इलाकों में
इससे गरीब देशों को भेजने का कोई इरादा नहीं था। वो आंकड़े वही बता रहे हैं। और ये भी वजह है कि गरीब देशों के लिए बिना स्विफ्ट सिस्टम को एक्सेस किए उनके लिए खरीदना संभव नहीं है। भारतवर्ष तो खरीद सकता है, क्योंकि हम तो दूसरे तरह से रूस को पेमेंट करते हैं, रूब, रूबल से रूपी रूबल एग्रीमेंट करके हम खरीद रहे हैं, दिरहम से उनको दे रहे हैं पैसे, युआन से भी देने की बात हो रही है।
रूबल से हम सीधे खरीद रहे हैं।
तो हमने अलग अलग तरीके से रूस से खरीदारी कर रहे हैं तेल की वजह से मूलतः।
जी, ये जो सारे देश हैं, जी।
पर जो गरीब देश है उनके लिए ये सब करना संभव नहीं है। इसीलिए लगातार रूस का कहना था कम से कम एक बैंक को करने की इजाज़त दे। उन्होंने कहा था एक बैंक को इस तरह से नहीं देंगे, आप और एक कंपनी बनाइए, जिस कंपनी को हम अलाउ करेंगे, इसका मतलब पाँच आठ महीना लग जाएगा उस कंपनी की सब कार चीज़ें पूरी करके स्विफ्ट सिस्टम में कनेक्ट करके। तो ये तो बहाना था न करने देने का।
जी,
तो रूस ने कहा अगर ये करेंगे तो हम यूक्रेन की ग्रेन भी जो बाल्टिक सी से जाती है, ब्लैक सी से जाती है, सॉरी, यूक्रेन की ग्रेन जो ब्लैक सी से जाती है उसको भी हम नहीं देने देंगे और हमारी भी कोई ज़रूरत नहीं। तब उस ग्रेन ट्रीटी को हम बंद करते हैं, क्योंकि जिन देशों को हमें बेचना है, जैसे हम तेल बेच रहे हैं, जैसे हम गैस बेच रहे हैं, तो हम उस तरह से उनको अनाज भी बेच पाएंगे, फर्टिलाइज़र भी बेच पाएंगे। तो ये यूएन ट्रीटी का मतलब सिर्फ यूक्रेन को सब समर्थन करना है, इससे और कोई मतलब निकल नहीं रहा है। जिस वजह से हमने इसको एग्रीमेंट को अलाउ किया था, उस एग्रीमेंट से जो होना था वो इसमें नहीं हो रहा है। आंकड़े जो टेबल्स है वो यही बताते हैं कि 80 प्रतिशत जो है फ़ायदा इस ग्रेन का यूरोपीय देशों को या तो कुछ मिडिल ईस्टर्न देश जिसको वेस्ट एशिया के देश जो उन्नत है उनको मिल रहा है। आम अफ्रीका और दूसरे गरीब मुल्कों को इससे कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है। और ये तो बहाना था सिर्फ ये एक चीज़।
और यूक्रेन, जी, और मैं अंत में खाली ये कहना चाहूंगी कि रूस ने पहले ही घोषणा कर दी थी कि अगर आप हमारी शर्त नहीं मानेंगे, हमने इतना लंबा इंतजार किया, तो 18 जुलाई को ये समझौता खत्म हो जाएगा।
एक साल उन्होंने इंतज़ार कर।
एक साल उन्होंने इंतजार किया इसका। तो इस बात का भी ध्यान रखना जरूरी है, क्योंकि दूसरे ढंग का पूरे मीडिया में और खासतौर से अंतर्राष्ट्रीय मीडिया और पश्चिमी मीडिया में ये चर्चा छाया हुआ है कि दरअसल रूस दोबारा से दुनिया को भुखमरी के कगार पे लाने वाला है और इससे फूड प्राइसेस बढ़ने वाली है। तो जिम्मेदारी किसकी है, हम सिर्फ आंकड़ों के जरिए बता रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया प्रबीर। दोस्तों, बहुत जरूरी है कि अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम पर तथ्यों के साथ बात करना, तथ्यों और नक्शों के साथ बात करना, क्योंकि तभी पता चलता है कि असली सीन क्या है। वरना तस्वीरें सब कुछ नहीं कहती, वीडियो सब कुछ नहीं कहते, हकीकत उनके पीछे, पर्दे के पीछे छुपी होती है। हम कोशिश कर रहे हैं आपके साथ मिलकर उन असली तस्वीरों को आपके साथ साझा करने की। देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए न्यूज़ क्लिक, पड़ताल दुनिया भर की। शुक्रिया।